दिल्ली के रोहिणी में चोरी की वारदात कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। वहीं रोहिणी के सेक्टर आठ में वशीकरण की चौथी घटना सामने आई है, जिसमें चोरों ने घर में घुसकर परिवार के सभी सदस्यों का वशीकरण कर सभी गहने परिवार वालों की आंखों के सामने ही निकालकर फरार हो गए। आइए देखिए हमारी खास रिपोर्ट हमारी संवाददाता प्रिया तिवारी के साथ।
नमस्कार, मैं प्रिया तिवारी आपका स्वागत करती हूँ Jan Uday में। आज हम आए हैं सेक्टर आठ रोहिणी में, जहां पर एक बार फिर से लूट की वारदात सामने आई है। आइए जानते हैं पूरी बात क्या है। सर, पहले अपने बारे में बताइए।
हाँ जी, हाँ जी मैडम जी, मैं चरणजीत सिंह सेक्टर आठ रोहिणी से बोल रहा हूँ। ऐसा हैगा कि हम मोटरसाइकिल का मेरा एक लॉक ख़राब था, तो चाबी बनाने वाले दो सरदार नकली जा रहे थे यहाँ से निकलते हुए, तो मैंने उनको आवाज़ लगाई कि ये आप इसे ठीक कर दीजिए। उन्होंने लॉक ठीक कर दिया। वो तो उसके बाद जो है मैंने कहा चलो मेरा एक अलमारी का हैंडल ख़राब है तो आप उसे ठीक कर दीजिए। तो उन्होंने ठीक करने के बहाने अंदर आए, मेरा बेटा और मेरी मिसेज साथ में थी, हम लोग सामने बैठे हुए थे। इन्होंने वशीकरण कर दिया और हमारे घर से दस लाख रुपए के सोने उठा के यहाँ से चले गए। मतलब लॉकर की चाबी उन्होंने लॉकर खोल लिया। के निकल गए।
क्या क्या सामान, मतलब जैसे कि क्या कितना सोना लगभग चोरी हुआ है?
एक सौ, एक सौ चालीस ग्राम के करीब सोना हमारा ये ले गए हैगे। और कोई वो एक पार्ट्स का इसमें लगाना अलमारी में, हम अभी लेके आ रहे हैं। वो कुछ करते रहे, हमें सब कुछ पता लग रहा था लेकिन हम कुछ कर नहीं पाए। वशीकरण कर दी, वशीकरण कर दिया हमें इन्होंने ऐसे।
घबराहट हो रही थी हमें।
और पुलिस में मैंने एफ आई आर करवाई ऑनलाइन, जो इन्होंने सारा कुछ डिलीट करके कैसे कैसे चोरी हुई सब कुछ मैंने बताया उनको, लेकिन इन्होंने सब कुछ डिलीट करके आज तक हमें हमारे घर पे कोई पूछने नहीं आया कि आपके घर चोरी कैसे हुई, क्यों हुई, क्या नहीं हुई,
और ये है ना, बातों में उलझाए रखा उन्होंने। ये कह रहे माता जी तबीयत ठीक नहीं आपकी, क्या बात है। मतलब बेटे को भी बातों में उलझा रहे हैं, मेरे को भी उलझा रहे हैं, आंखों में आके डाल के देख रहे हैं। हमें घबराहट हो रही है अंदर से कि ये गलत हो रहा है, कि गलत हो रहा है हमें, फिर भी हम कुछ बोल नहीं पा रहे।
कि चोरी हो रही है।
हमारी जैसे जबान मतलब बोल ही नहीं पा रही कि मतलब ठीक है या गलत है। ऐसा हमें उन्होंने किया हुआ था।
ये वारदात कब हुई थी?
और ये नौ, नौ तीन दो हज़ार इक्कीस को हुई है, मंगलवार वाला दिन था। आज तक, आज पंद्रह बीस दिन हो गए हैं, दिल्ली पुलिस ने कुछ नहीं किया कि किसी ने हमारे घर आके पूछा हो कि क्या हुआ क्या नहीं। और आज तक हमने जो हमारा ये केस हैंडल कर रहे हैं, हमने उनकी शक्ल तक नहीं देखी।
साढ़े तीन चार के बीच में है।
आप गए थे थाने पे?
थाने पे गए थे।
क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने पहले तो बारह बजे तक इन्होंने हमारी कोई वो अपने पर्चे पे लिखते रहे और कुछ भी नहीं। इन्होंने क्राइम ब्रांच वालों को बुलाया और क्राइम ब्रांच वाले भी आए और उन्होंने कहा कि ये उन्होंने मतलब एफ आई आर हुई है। मैंने कहा नहीं। तो उसके बाद उन्होंने भी अपना खाना पूर्ति करके चले गए। दिल्ली पुलिस ने कुछ नहीं किया। पुलिस यहाँ की हमारे यहाँ का कुछ नहीं कुछ भी कर रही है बस। और मैंने विधायक लोक शर्मा जी को भी जाके बोला, उन्होंने भी फ़ोन किया, लेकिन इन्होंने हमारी कोई सुनवाई नहीं की और ना एफ आई आर लिखी। फिर मैंने ऑनलाइन की, वो प्रशांत विहार थाने में जाके लग गई एफ आई आर। तो फिर उन्होंने तीसरे दिन यहाँ रोहिणी में आई, तो उसके बाद भी इन्होंने कुछ नहीं किया। और मैंने एस आई ओ को बोला कि आपके पास रमेश शर्मा जी को कि रमेश जी को कि आपके पास आई है, तो वो बोल रहे हैं मेरे पास तो रिपोर्ट आई नहीं। उसके बाद कह रहे हैं यहाँ आ जाओ, जो जो हुआ लिखा दो। और इन्होंने हमने आज तक उनको देखा ही नहीं।
जी।
वो आए भी नहीं घर में।
हाँ जी, और कोई घर पे नहीं आया हमारे पूछने।
Please like, subscribe our channel Jan Uday and hit the bell icon.